Hello Friends, मैं हूं Jyoti Singh और आप देख रहे हैं success Path. आज की इस वीडियो में हम देखेंगे कि आप एक मोबाइल फ़ोन से बिना कैमरे के pdf की मदद से बिना फेस दिखाए आप एक Educational video kaise bana सकते हैं। Educational video के ऊपर हम बात करेंगे कि कोई भी educational video आपको बनाना है, आपके पास pdf notes अवेलेबल है तो उस pdf notes से आप अपने मोबाइल में स्टूडेंट को कैसे पढ़ा सकते हैं। आपको बिल्कुल भी फेस दिखाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अगर फेस दिखाना चाहते हैं तो उसके लिए अलग से वीडियो आपकी बन जाएगी, आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं। तो बिना कैमरे के ये वीडियो हम रिकॉर्ड करना सीखेंगे कि बिना कैमरे से बिना फेस दिखाए आप एक pdf नोट से किस प्रकार से स्टूडेंट को पढ़ा सकते हैं अपने केवल एक मोबाइल फ़ोन से। तो पूरी डिटेल हम बात करेंगे, इसमें पूरा प्रोसेस क्या है और कौन-कौन से इसमें इंस्ट्रूमेंट की ज़रूरत पड़ेगी, कम से कम आ, कितने इंस्ट्रूमेंट में हम ये वीडियो बना सकते हैं और क्या-क्या स्टेप होंगे जिसको हमको फॉलो करना है और सेटिंग क्या-क्या करनी पड़ती है, कौन से ऐप की ज़रूरत पड़ती है, तो पूरी डिटेल हम देखेंगे इस वीडियो में। तो इस वीडियो पर एंड तक बने रहें। इस वीडियो को अगर पसंद आता है तो लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे कि हमारे नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। अगर कोई भी Educational video बनाने से रिलेटेड कोई भी क्वेरी है, कन्फ्यूजन है, तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन करके वहाँ पर भी अपने जो भी क्वेश्चन है उसको कर सकते हैं। अगर नेक्स्ट कोई वीडियो आपको चाहिए educational video को बनाने से रिलेटेड तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, उससे रिलेटेड वीडियो आपको मिल जाएगी। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो आपको जो भी वीडियो बनानी है pdf नोट्स से, तो एक मोबाइल फ़ोन की ज़रूरत पड़ेगी, जो कि हमारे पास एक मोबाइल फ़ोन है, यहाँ पर आपको दिखाया जा रहा है। एक मोबाइल फ़ोन के साथ केवल एक आप मोबाइल फ़ोन से भी वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं, लेकिन थोड़ी क्वालिटी जो है आपकी सही रहे वीडियो की। जैसे वीडियो आप रिकॉर्ड करेंगे टाइम तो अपना उतना आपका टाइम जा रहा है, ठीक है, आप अपना टाइम यूज कर रहे हैं उतना, तो अगर उस वीडियो की क्वालिटी थोड़ी सही रहेगी तो और भी सही रहेगा, वीडियो आपका अच्छे से चलेगा और जो भी लोग देखेंगे, जो भी स्टूडेंट देखेंगे उनको क्लियर समझ में आएगा। और जो भी वॉइस होगी वो भी वॉइस भी आपकी क्लियर रहेगी। तो उस वॉइस को क्लियर करने के लिए आपको एक माइक की ज़रूरत पड़ती है, ठीक है। तो अभी स्टार्टिंग में अगर आप वीडियो बना रहे हैं तो एक आ, बिल्कुल बहुत ज़्यादा महंगी माइक लेने की ज़रूरत नहीं है, दो तीन सौ में आपको माइक मिल जाती है, तो उसको आप ले सकते हैं। या फिर माइक नहीं भी है तो आप ईयरफोन का यूज़ कर सकते हैं, जो कि ईयरफोन आपको दिखाया जा रहा है। ईयरफोन से अगर अच्छे से आपकी वॉइस रिकॉर्ड हो, हो जा रही है तो आप ईयरफोन का यूज़ करके वॉइस को रिकॉर्ड कर सकते हैं, अगर माइक नहीं है तो। तो अगर हम बिल्कुल स्टार्टिंग की बात करें तो आप एक, आपके पास एक ईयरफोन होता है, एक मोबाइल होता है और इन्हीं दोनों की सहायता से एक वीडियो बनाना हम सीखेंगे, ठीक है। तो चलिए हम देखते हैं कैसे हम एक जो pdf नोट से वीडियो बनाते हैं और उसके लिए कौन-कौन से ऐप की ज़रूरत पड़ती है और क्या-क्या सेटिंग हमको करनी होती है, तो पूरी डिटेल हम देखेंगे। तो सबसे पहले हम ऑन करते हैं अपने फ़ोन को।
ठीक है, तो ये फ़ोन हमारा ऑन हो चुका है और इसमें सबसे पहले जो आपको ज़रूरत पड़ेगी एक pdf Notes की, यानी कि जिस भी सब्जेक्ट से रिलेटेड आप वीडियो बनाना चाहते हैं तो उसकी पहले आप एक नोट्स तैयार कीजिए, हैंड रिटन नोट्स, या फिर बुक से आप पढ़ाना चाहते हैं तो बुक की pdf, ठीक है। तो pdf कैसे बनाई जाती है अगर आपको पता है तो ठीक है, नहीं पता है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, उसके लिए अलग से वीडियो मिल जाएगी कि pdf कैसे बनाते हैं। तो pdf Notes आप तैयार कर लीजिए। pdf Notes तैयार करके कहीं पर भी आप सेव कर लेंगे। तो जैसे कि हमने यहाँ पर सेव कर लिया है, तो सबसे पहले हम pdf Notes को ओपन करेंगे जहाँ कहीं भी pdf Notes हमारा होगा। तो फाइल मैनेजर में अगर हम जाते हैं और यहाँ पर डॉक्यूमेंट में जाएंगे तो हमारे कुछ pdf यहाँ पर पड़े हुए हैं, ठीक है। तो यहाँ से हम ओपन कर लेंगे, बहुत सारे pdf हैं तो कोई भी pdf यहाँ पर ओपन कर लेंगे, या फिर आपके फ़ोन के स्टोरेज में सेव है तो फ़ोन के स्टोरेज से भी आप ओपन कर सकते हैं, ठीक है। तो इस प्रकार से जो भी pdf Notes है आप ओपन कर लेंगे और उसको हम ओपन करके यहाँ से हम सर्च भी कर सकते हैं। सर्च करके अपना pdf Notes जहाँ कहीं भी रखा हो सबसे पहले आप pdf Notes ओपन कर लेंगे। जैसे हमने एक नोट्स ओपन कर लिया जो कि सिलेबस है हमारा पॉलिटेक्निक सिविल इंजीनियरिंग के सिक्स सेमेस्टर स्टूडेंट का। तो ये हमने pdf बनाया था पहले और इस pdf को हमने ओपन कर लिया। pdf ओपन करने के बाद आप बैक चले जाइए, ठीक है। और उसके बाद से हमें क्या करना है, एक ऐप की ज़रूरत पड़ती है हमें यहाँ पर वॉइस रिकॉर्ड करने के लिए, जो कि आप बिना कैमरे के वीडियो बनाते हैं। तो इसमें जो ऐप है आपका एक्स रिकॉर्डर होता है, इस एक्स रिकॉर्डर को आपको इंस्टॉल करना होता है प्ले स्टोर से। तो प्ले स्टोर से जाके आप ये वाला एक्स रिकॉर्डर इंस्टॉल कर लीजिए जो आपको ये दिखाया जा रहा है, ठीक है। ये एक्स रिकॉर्डर होना चाहिए आपके मोबाइल में, तभी आप वीडियो बना पाएंगे। तो इसको हम ओपन करते हैं और इसकी पूरी सेटिंग के बारे में जानते हैं किस प्रकार से आपको वीडियो बनाना है और एक वीडियो बना के आपको दिखाया भी जाएगा। तो यहाँ से हम क्या करेंगे, एक्स रिकॉर्डर को ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद दोबारा आप टैप करते हैं इस पर तो ये पूरा ओपन हो जाता है और इसकी सेटिंग वगैरह हम यहाँ से कर सकते हैं। कुछ वीडियो हमने पहले बनाया तो यहाँ पर आपको शो हो रहा है। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर नीचे जाएंगे, यहाँ पर आपको सेटिंग का ऑप्शन मिल रहा है तो इस पर हम क्लिक करेंगे। सेटिंग में जाने के बाद जो आ, कुछ इंपॉर्टेंट सेटिंग है जो होनी चाहिए जिससे वीडियो की क्वालिटी आपकी अच्छी होती है, वीडियो सही से बनता है, तो वो सेटिंग आपको पता होनी चाहिए। तो इसमें सबसे पहले हम क्या करते हैं, रिकॉर्ड ऑडियो पे जब क्लिक करेंगे तो यहाँ से मैंने सेट किया माइक्रोफोन, ठीक है। तो ये म्यूट रहता है पहले आपका, तो अगर आप कोई भी माइक का, एक्सटर्नल माइक का यूज़ करते हैं तो माइक्रोफोन पर आप क्लिक करके रखें, इससे आपकी जो माइक की आवाज़ होगी वो रिकॉर्ड होगी। रिजोल्यूशन की बात करें तो इसमें आप एक हज़ार अस्सी पी कर सकते हैं या फिर चार सौ बीस पे भी कर सकते हैं। एक हज़ार अस्सी पे आपका जो क्वालिटी होती है वो ज़्यादा अच्छी होती है। तो यहाँ से आप सात सौ बीस या फिर एक हज़ार अस्सी जो भी चाहें रख सकते हैं। क्वालिटी की अगर बात करें तो ये ऑटो में आप रहने दें इसको। या पी एस की अगर सेटिंग की बात करें तो इसमें तीस या पी एस आप कर सकते हैं, इस पर अच्छी वीडियो रिकॉर्ड होती है। ओरिएंटेशन की बात करें तो जब भी आप वीडियो बनाइए यूट्यूब के लिए। तो ओरिएंटेशन जो होता है यूट्यूब के लिए वीडियो का, तो सिक्सटीन बाई नाइन के रेशियो में होता है, यानी कि लैंडस्केप में आपको वीडियो बनाना है, कभी भी पोर्ट्रेट में वीडियो नहीं बनाना है। पोर्ट्रेट में वीडियो बनाते हैं तो आपकी जो नोट्स वगैरह हैं वो क्लियर नहीं दिखते हैं और वीडियो भी फुल स्क्रीन में नहीं बन पाती है। तो इसीलिए कभी भी आप वीडियो बनाइए तो रोटेशन को ऑन करके, कोई भी क्या क्या सेटिंग है सारी चीज़ों के बारे में हम जानेंगे इस वीडियो में। तो आपको याद रखना है कि लैंडस्केप में ही वीडियो बनाना है, सिक्सटीन इंटू नाइन के रेशियो में यूट्यूब पर वीडियो अपलोड होती है। तो ये लैंडस्केप में इस प्रकार से वीडियो आपको बनाना है। तो यहाँ से आप चाहे तो लैंडस्केप को सेलेक्ट कर सकते हैं या फिर इसको ऑटो रहने दें। जब भी आप स्टार्ट करें तो आप अपने जो मोबाइल है उसको रोटेट करके, रोटेशन को ऑन करके रोटेट करके लैंडस्केप में ही वीडियो बनाएं। तो इसको आप लैंडस्केप पे कर सकते हैं या फिर ऑटो रहने देते हैं। नेक्स्ट अगर हम बात करें जो सेटिंग है आपकी इंपॉर्टेंट, तो जो रिकॉर्डिंग मोड है वो नॉर्मल मोड ही रहेगा। जो काउंटडाउन है बिफोर स्टार्ट, यानी कि जब भी आप वीडियो स्टार्ट करने जा रहे हैं तो उसके पहले कितने काउंटडाउन होने चाहिए, तो थ्री मैंने किया है, थ्री टाइम। तो आप इसको कम ज़्यादा कर सकते हैं, यहाँ पर दिया हुआ है, आप भी कर सकते हैं कि डायरेक्ट जैसे थ्री काउंट काउंट डाउन है तो आपका, तो जब भी आप वीडियो रिकॉर्ड करेंगे तो ये तीन बार पहले काउंट करेगा, उसके बाद से आपकी वीडियो स्टार्ट होगी रिकॉर्ड होना। तो pop up window after taking screenshot, तो इसको आप ऑन कर लेंगे। और नेक्स्ट अगर हम बात करें, ये आपको ऑन नहीं करना, hide record window during recording, shake phone to stop recording. जब इसको आप ऑन कर लेंगे तो जैसे आपका फ़ोन अगर थोड़ा बहुत भी इधर उधर रोटेट हो रहा है तो आपकी जो रिकॉर्डिंग होगी वो बंद हो जाएगी। तो इसको आपको ऑफ करके रखना है। Keep recording when screen is off, ये आपका इंपॉर्टेंट है। जब भी आप इस ये वाला जो ऑप्शन है इसको ऑन करके रखिएगा, जब क्योंकि इससे क्या होता है कि जब भी आप वीडियो रिकॉर्ड कर रहे होते हैं, कभी कभी क्या होती है कि स्क्रीन आपकी ऑफ हो जाती है, इस पर आप स्क्रीन पर टच नहीं कर रहे होते तो स्क्रीन ऑफ हो जाती है। तो इसके लिए तब आपकी क्या होगी, वीडियो बंद हो जाएगी, वहीं पर क्लोज हो जाएगी। तो जब आप ये ऑप्शन ऑन करके रखेंगे तो कभी भी आपकी स्क्रीन अगर ऑफ भी हो जाती है, आप वीडियो रिकॉर्ड कर रहे हैं, टच नहीं कर रहे स्क्रीन पे, और स्क्रीन आपकी अचानक से ऑफ हो गई, तो आपकी जो रिकॉर्डिंग है वो चलती रहेगी और बाद में आप उसको एडिट कर सकते हैं। ठीक है, एडिट करने का बहुत सारा ऑप्शन होता है। तो रिकॉर्डिंग आपकी रुकेगी नहीं, फिर से आपको स्टार्ट नहीं करना पड़ेगा, आप आगे कंटिन्यू कर सकते हैं। नेक्स्ट हम बात करें तो स्क्रीनशॉट को आप रखिएगा, कैमरे को यहाँ पर देखिए कैमरे का ऑप्शन मिलता है। तो कैमरे में क्या है कि जब यहाँ से भी आप कैमरे अपना फेस दिखा सकते हैं, अगर आप दिखाना चाहें तो छोटे से पार्ट में आप अपना फेस दिखा सकते हैं। तो जब हम इसको ऑन करेंगे तो अभी आप देख सकते हैं, देखिए अभी ऑफ है तो यहाँ पर कोई कैमरा दिखाई नहीं दे रहा, लेकिन जब अभी हम ऑन करेंगे तो यहाँ पर कैमरा आपका शो करने लगेगा। तो इसको जब आप ऑन करते हैं तो जब भी आप रिकॉर्डिंग करेंगे, यहाँ पर कुछ परमिशन है उसको दे देंगे। और यहाँ पर देखिए आपका जो ये कैमरा है वो स्टार्ट हो गया है। इसको आप कहीं पर भी मूव कर सकते हैं, जहाँ पर भी आपको रखना है। जैसे आप पढ़ा रहे हैं वीडियो में, ठीक है, जैसे आप pdf से पढ़ा रहे हैं तो इसको एक साइड में कॉर्नर पे आप लगा सकते हैं। कई सारे वीडियो में आप देखे होंगे कि इस प्रकार से वीडियो चलती है और साइड में यहाँ पर फेस भी दिखता है, ठीक है। तो इस प्रकार से ये होता है।
तो जब आप कैमरे को ऑफ कर देंगे तो आपका जो कैमरा नहीं दिखेगा, आपका फेस नहीं दिखेगा। तो इसको आप ऑफ करके रख सकते हैं यदि आपको कैमरा ऑन नहीं करना है तो। ब्रश को आप ऑन करके रखेंगे क्योंकि जब भी ब्रश ऑन रहता है तो देखिए जैसे आप Screen recorder ऑन करते हैं तो दो ऑप्शन यहाँ पर ऑन हो जाते हैं। देखिए एक इधर है, यहाँ से आप स्टॉप कर सकते हैं, पॉज कर सकते हैं, और एक इधर ब्रश का ऑप्शन है। जब आप ब्रश को ऑन किए रहेंगे तभी ऑप्शन दिखेगा, नहीं तो नहीं दिखेगा। ब्रश का क्या यूज है, ब्रश पे जैसे हम कोई भी चीज़ें पढ़ा रहे होते हैं pdf से तो ब्रश पे हम क्लिक करते हैं। कोई भी आपको हाईलाइट करना होता है, कोई भी पॉइंट को, चाहे कोई भी चीज़ को मार्क करना होता है तो हम यहाँ ब्रश से कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए बहुत सारे ऑप्शन है। ब्रश पे अभी क्लिक है ये, तो ब्रश से कोई भी चीज़ हम यहाँ पर दिखा सकते हैं, लिख सकते हैं, ठीक है, किसी भी पॉइंट को हाईलाइट कर सकते हैं इस प्रकार से। जब ये सेकेंड ऑप्शन जो स्क्वायर का दिख रहा है, देखिए जो भी चीज़ें हम लिखे हुए उसको इरेज कैसे करते हैं, तो यहाँ पर आपको दिखाया जा रहा है जो भी चीज़ें हम लिखे हुए हैं, जैसे मान लीजिए यहाँ पर कुछ लिख दिए, कुछ कुछ चीज़ों को हाईलाइट कर दिए, तो इसको हम या तो ये जो एरो है इससे हम बैक जा सकते हैं, ठीक है, इस तरीके से बैक करेंगे तो ये हट जाएगा, या फिर जो भी चीज़ें लिखे हुए हैं इसको इरेज करना है तो यहाँ से इरेजर है, आप इरेजर लेकर भी इसको इरेज कर सकते हैं। तो इसमें इरेजर से टाइम लगता है, तो आप या तो बैक कर दीजिए या फिर आप उसको हटाना है तो डायरेक्ट आप इस कट पे क्लिक कर सकते हैं। कट पे क्लिक करेंगे तो आपका ये हट जाएगा। तो चलिए और भी हम देख लेते हैं ब्रश में और सारे ऑप्शन का क्या यूज है। जो सेकंड ऑप्शन है आपका ये स्क्वायर का, तो जैसे इस पर क्लिक कर लेते हैं उसके बाद से किसी भी चीज़ को आप अच्छे तरीके से हाईलाइट कर सकते हैं, यानी कि एक स्क्वायर में इस प्रकार से कोई भी चीज़ों को आपको दिखानी है तो बहुत अच्छा ये इम्प्रेशन पड़ता है, ठीक है। तो इस प्रकार से आप किसी भी चीज़ को शो कर सकते हैं, दिखा सकते हैं। जब जैसे स्क्वायर पे क्लिक करेंगे तो स्क्वायर में आप चाहे जितना बड़ा या छोटा जो भी चीज़ आपको दिखानी जितना ही आप इसको ठीक है यहाँ पर दिखाना चाहते हैं इस प्रकार से आप दिखा सकते हैं। तो इस तरीके से ये स्क्वायर का यूज़ होता है। और नेक्स्ट अगर हम बात करें, अब क्या करना है, इसको हमको बैक कर देना है, तो बैक करेंगे तो सारी चीज़ें हट जाएंगी। अब हमको अगर इस सर्किल पे क्लिक करते हैं तो सर्किल में किसी भी चीज़ को हम शो कर सकते हैं। यहाँ पर कोई भी सर्किल आपको बनाना है, कोई भी डायग्राम बना के दिखाना है, तो इस प्रकार से आप दिखा सकते हैं, या फिर कोई भी सर्किल में किसी भी चीज़ को शो करना है तो आप यहाँ पर दिखा सकते हैं। तो ये सर्किल का यूज है। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो ये एरो है, तो एरो डायरेक्ट आप दिखाना चाहते हैं तो इस प्रकार से एरो आप बना के किसी भी पॉइंट को हाईलाइट कर सकते हैं, किसी भी टॉपिक को आप शो कर सकते हैं। तो इस प्रकार से ये एरो का यूज़ होता है। डायरेक्ट आप एरो यहाँ पर बना सकते हैं। इस प्रकार से आपका क्या है, कलर की भी हम आगे बात करेंगे। तो ये हमारा एरो हो गया। और ये जो ऑप्शन है आपका यहाँ पर लास्ट में, इससे भी आप किसी भी चीज़ को, ये आपका जैसे डॉटेड लाइन होती है इस प्रकार से ये दिखाया जाता है, तो इस प्रकार से आप इसको यूज़ कर सकते हैं। वैसे इसका ज़्यादातर यूज़ नहीं होता है। तो ये हो गया हमारा। नेक्स्ट हमारा कैमरा का ऑप्शन है। कैमरे जैसे हम क्लिक करेंगे तो कैमरा आपका ओपन हो जाएगा। जैसे हम कैमरा क्लिक करेंगे तो यहाँ से आपकी जो रिकॉर्डिंग होगी वो स्टार्ट होगी, लेकिन अभी हमको स्टार्ट नहीं करना है, ठीक है।
और फिर हम आगे अगर बात करें तो ये आपका इरेजर है और इरेजर के बगल में आपका एरो दिया गया है जिससे हम बैक करते हैं। और एरो के बगल में एक आपका ऑप्शन है जैसे हमारा कलर का जो प्लेट होता है उस टाइप का, तो जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो जो भी हम चीज़ें हाईलाइट कर रहे हैं जिसका कलर इसका आप देख रहे हैं यहाँ पर आपका कलर ये है, और इसको चेंज करना चाहें तो इसको चेंज कर सकते हैं। और जो भी इसकी थिकनेस है उसको भी हम घटा बढ़ा सकते हैं, यानी कि जो भी चीज़ें हम लिख रहे हैं कितनी मोटाई में कितनी थिकनेस में हमको लिखनी है। जैसे मान लीजिए यहाँ पर अगर कर दिए तो इसकी थिकनेस ज़्यादा हो जाएगी, ठीक है, इस प्रकार से। और इसको हम अगर कम कर दिए साइज़ को तो ये आपकी थिकनेस कम हो जाएगी इस प्रकार से। इसको और कम किए तो पेन की तरह बिल्कुल चलने लगेगा, ठीक है, इस तरीके से। तो ये थिकनेस आप यहाँ से कम ज़्यादा कर सकते हैं और जो भी कलर है आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं। जैसे अभी ब्लैक हम ले लिए, फिर ये हमारा कलर हो गया, ये अलग अलग जो कलर है इसका हम यूज़ कर सकते हैं। जिस कलर को आप सेलेक्ट करेंगे वो कलर आपका यहाँ पर जैसे आप जो जो भी चीज़ें हाईलाइट करेंगे तो उस कलर में आपका ये शो होगा। तो ये हो गया हमारा। अभी देखिए अभी हमने पिंक कलर लिया था तो यहाँ से पिंक कलर आपका शो हो रहा है। ये थोड़ा थिकनेस इसकी ज़्यादा है, इसको हम कम कर लेते हैं। तो इस प्रकार से ये जो ब्रश का पूरा जो यूज है वो आपको बता दिया गया है यहाँ पर। तो ब्रश को आप अच्छे तरीके से यूज़ कीजिए, ब्रश को ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ कीजिए कभी आप पढ़ाते हैं तो। और इसके बाद से शो टच ये आपको ऐसे ही छोड़ देना है और कोई सेटिंग इसमें नहीं है। मेन तो यही सेटिंग थी कि आपको ब्रश को ऑन करके रखना है और keep recording when screen is off, जब भी स्क्रीन ऑफ होती है तब भी आपकी रिकॉर्डिंग चलती रहे, तो ये ऑन रखना है आपको। Popup window after taking screenshot ये आपको ऑन रखना है। काउंटडाउन आपको थ्री टाइम लगाना है। रिकॉर्डिंग मोड जो है नॉर्मल में रखना है। ओरिएंटेशन आपको ऑटो रखना है, लेकिन याद रखना है कि जब भी आप यूट्यूब के लिए वीडियो बनाएंगे तो लैंडस्केप में बनाएंगे। एफ पी एस आपको तीस रखना है। क्वालिटी ऑटो, रिजोल्यूशन में आप सात सौ बीस से एक हज़ार अस्सी रख सकते हैं और रिकॉर्ड ऑडियो में माइक्रोफोन जरूर से ज़रूर आप सेलेक्ट कीजिएगा। तो ये सारे सेटिंग के ऑप्शन हो गए। अब हम देखेंगे कि इस जो ऐप है ये ऐप आपको इंस्टॉल करें स्टोर से, तो उसके बाद से अब हम देखते हैं कि वीडियो कैसे हम रिकॉर्ड करते हैं। तो पूरी सेटिंग हमने बता दी है, जो भी आपके Screen recorder जो ऐप था इसी से हमारी स्क्रीन जो पूरी स्क्रीन है ना वो रिकॉर्ड होती है, जो भी मोबाइल की स्क्रीन है। तो अब चलिए हम देखते हैं, बात करते हैं कि हम अपना एक वीडियो कैसे बनाते हैं। तो वीडियो बनाने के लिए सबसे पहले हम अपनी फ़ाइल को ओपन करेंगे। जैसे जो भी जहाँ पर भी हम फाइल रखे हैं फाइल को ओपन कर लिए, एक pdf file हमारी ओपन हो गई। और इसको ओपन करने के बाद बैक जाते हैं और यहाँ से जो Screen recorder है इसकी पूरी सेटिंग करने के बाद इसको हम ऑन करते हैं। अब ऑन करने के बाद क्या होगा कि आपकी जो स्क्रीन होगी वो शो होने लगेगी। इसके पहले ही हम क्या करेंगे, ये जो हमारा है देखिए इस पर एक बार क्लिक करेंगे तो आपका ये जो ऑप्शन है, ठीक है, जहाँ से हम पॉज कर सकते हैं और स्टार्ट कर सकते हैं। ऐसे ये जो आपका पॉइंट वाला ऑप्शन है यहाँ से हम स्टार्ट कर सकते हैं वीडियो को और पॉज भी कर सकते हैं। और ये होम का है तो होम पे जब क्लिक करेंगे होम पे चले जाएंगे, कोई भी सेटिंग करनी यहाँ से कर सकते हैं, लेकिन ज़्यादातर यूज इसका होता है ये जो पॉज वाला है स्टार्ट वाला है इसी का। जैसे मान लीजिए वीडियो स्टार्ट कर लिए, बीच में हमको इसको रोकना है वीडियो को, कोई भी आपका काम पड़ गया, कोई भी चीज़ें हो गई तो इसको आप पॉज कर सकते हैं, फिर आप वीडियो को कंटिन्यू कर सकते हैं। तो ये ज़रूरत है इसकी।
अब हम क्या करेंगे, एक बार जैसे ऐप पे क्लिक करते हैं तो ये दोनों ऑप्शन आपके ओपन हो जाते हैं, ब्रश का और जहाँ से हमको स्टार्ट करना होता है वो। अब हम क्या करेंगे, अपना जो pdf है उसको ओपन कर लेंगे। अब देखिए दोनों ऑप्शन आपके यहाँ शो हो रहे हैं। अब हम अपने जो सेटिंग है, कुछ सेटिंग और आपको करनी पड़ती है। यहाँ से हम क्या करेंगे, जो भी अगर नेट ऑन है तो नेट को हम ऑफ कर लेते हैं। अपना जो मोबाइल है उसको एयरप्लेन एयरप्लेन मोड में कर लेंगे ताकि कोई फ़ोन कॉल, कोई मैसेज, ये सारी चीज़ें ना आए बीच में। जैसे फ़ोन वगैरह आता तो आपकी जो रिकॉर्डिंग है वो रुक जाएगी। और रोटेशन आपको ऑन कर लेना है, ठीक है, ऑटो रोटेशन जो आपका है वो ऑन कर लेना है। मोबाइल डाटा को ऑफ करना है और एयरप्लेन एयरप्लेन मोड में कर देंगे तो डायरेक्ट आपका डाटा तो ऑफ ही रहेगा। तो एयरप्लेन मोड में करना है और रोटेशन ऑन करना है, दो चीज़ें आपको करनी है। उसके बाद से हम क्या करेंगे, अपने मोबाइल को ऐसे रोटेट कर लेंगे, ठीक है। मोबाइल आपका रोटेट हो गया, pdf हमारा ओपन है। अब हम क्या करेंगे, यहाँ से ये अपना हम जो भी हमारे पास अगर माइक है तो माइक का यूज़ करेंगे, या नहीं है तो एयरफोन का यूज़ करेंगे। और इसका यूज़ करके और जो आवाज़ है वो अपनी रिकॉर्ड करेंगे। यहाँ से कैसे हम स्टार्ट करते हैं, सबसे पहले हमको क्या करना है, इस पर हम क्लिक करेंगे। ये जो ऑप्शन आपका है यहाँ से इस क्लिक करके और इसको हम ऑन करेंगे। जैसे ऑन करेंगे आपका तीन टाइम ये काउंट डाउन हो गया। स्टार्ट नाउ पे क्लिक करेंगे, यहाँ पर देखिए तीन बार ये काउंट कर रहा है। अब आपकी रिकॉर्डिंग स्टार्ट हो चुकी है। यहाँ पर आप देख सकते हैं सेकंड चल रहा है। और जैसे ही आपको रिकॉर्डिंग रोकनी होती है तो आप इस पर क्लिक करते हैं और इस पर पॉज पे क्लिक कर देते हैं तो रुक जाती है, फिर आप स्टार्ट कर सकते हैं। या फिर आपको जैसे पूरी वीडियो रिकॉर्ड कर लिए आप और इसको इंड करना है तो आप इस पर क्लिक करेंगे सेकंड नंबर पे, तो आपकी रिकॉर्डिंग क्या होगी, यहीं पर इंड हो जाएगी, ठीक है, समाप्त हो जाएगी। तो अब हमको क्या करना है, कोई भी चीज़ें पढ़ानी है, pdf हम ओपन कर लिए, यहाँ से हम ब्रश पे क्लिक करेंगे, सारी चीज़ों को हाईलाइट करते हुए चलेंगे। कोई भी चीज़ें आपको बतानी है, मार्क करना है तो ब्रश पे क्लिक करेंगे, यहाँ से मार्क कर सकते हैं। सर्कुलर जो ऑप्शन है उस पर क्लिक करेंगे, सर्किल में किसी चीज़ को हाईलाइट कर सकते हैं। या फिर ऐसे मान लीजिए आपका सिक्स सेमेस्टर है और इसको हम ब्रश की मदद से ऐसे दिखाना चाहते हैं तो इस प्रकार से दिखा सकते हैं। अगर आप सर ये जो हमारा स्क्वायर का ऑप्शन है उस पर क्लिक करेंगे तो इस प्रकार स्क्वायर में दिखा सकते हैं। कलर आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं, सारी चीज़ें आपको पहले बताई गई। तो इस प्रकार से आप पूरे pdf को ओपन कर लीजिए और एक एक चीज़ को समझाते हुए आप ब्रश पे ही हमेशा क्लिक किए रहिए। जब भी आपको स्क्वायर की ज़रूरत पड़ती है, सर्कुलर की या फिर एरो की, तो उसका यूज़ कर लीजिए। और इस पर हम ब्रश पे क्लिक करके सारी चीज़ें ऐसे मार्क करते हुए आप पढ़ाते हुए चले जाएंगे। जिस भी तरीके से आपको समझाना है, पढ़ाना है, आप सारी pdf में सारी चीज़ें होती है। एक एक टॉपिक को आप यहाँ से लीजिए और उस टॉपिक को डिफाइन कीजिए अच्छे से। उसके बाद से नेक्स्ट टॉपिक पे जाइए, ठीक है, नेक्स्ट टॉपिक को यहाँ से स्टार्ट कीजिए और उसको डिफाइन कीजिए। इस प्रकार से पूरा जो आपका वीडियो है, जितने भी मिनट का आपको वीडियो बनाना है, जितने भी टॉपिक के एक वीडियो में आपको कंप्लीट करना है, वो सारी टॉपिक कंप्लीट कर लीजिए। और उसके बाद से जब आपको रिकॉर्डिंग एंड करनी होती है, कभी भी बीच में ज़रूरत पड़े, अगर मान लीजिए कोई आ, आ जाता है फिर या फिर आपको रिकॉर्डिंग रोकनी पड़ती है, तो आप यहाँ से पॉज करके रोक सकते हैं। जैसे मान लीजिए इसको ओपन किया, हम इसको पॉज कर दिए, तो ये आपकी रिकॉर्डिंग यहीं पर रुक गई है, इसको आगे हम कंटिन्यू कर सकते हैं। तो फिर जब हमारा काम कंप्लीट हो जाए और आपको फिर से रिकॉर्ड करना है तो आप इस पर क्लिक करके और इसी रिकॉर्डिंग को आगे बढ़ा सकते हैं, जिससे आपको ऐड करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। दो चार वीडियो ऐसा नहीं है कि दो चार पार्ट में बना लिया और उसको ऐड करना, मर्ज करना पड़ेगा। तो डायरेक्ट आप इसको ओपन करेंगे, आपकी रिकॉर्डिंग स्टार्ट हो जाएगी। और फिर आप देख सकते हैं यहाँ से मिनट चल रहा हुआ।
और रिकॉर्डिंग ऑन है तो रिकॉर्डिंग ऑन हुई। जैसे आपकी रिकॉर्डिंग कंप्लीट हो जाती है तो आप अपनी पूरी वीडियो कंप्लीट कर लेते हैं, बना लेते हैं। उसके बाद से हम क्या करेंगे, इस पर सेकंड नंबर पे क्लिक करेंगे और आपकी वीडियो यहाँ पर इंड हो जाएगी। तो जैसे हम इस पर क्लिक करते हैं, आपकी देखिए वीडियो बन के तैयार हो गई है। अब हम इसको क्या करेंगे, जो भी आपको एडिटिंग वगैरह करना है कर सकते हैं, या फिर डायरेक्ट आप अपलोड करना चाहते हैं तो इसको अपलोड कर सकते हैं। तो किस प्रकार से अपलोड करना है, किस प्रकार से एडिट करना होता है, इसके बारे में वीडियो आपको मिल जाएगी। तो उसके लिए आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, अगर आपको वीडियो चाहिए तो उस पर भी वीडियो आपको मिल जाएगी। तो थोड़ा सा हमको क्या करना होता है, इसमें क्रॉपिंग वगैरह करना पड़ता है, क्योंकि साइड से जो भी ऑप्शन आपके ये आ जाते हैं मोबाइल के जो भी चीज़ें हैं, ठीक है, यहाँ पर जो भी ऑप्शन स्टार्ट के और ये सारी चीज़ें आ जाती हैं, तो इसको क्रॉप करना पड़ता है। अगर ऊपर से आपके कभी कभी क्या होता है कि जब भी आप वीडियो रिकॉर्ड करते हैं तो जो ऊपर का पार्ट है, ये सारी चीज़ें जो आपके फ्लाइट मोड है, बैटरी का ऑप्शन है, टाइमिंग है, ये सारी चीज़ें दिखती है, तो उसको हम कैसे क्रॉप करते हैं, तो उसको आप काइन मास्टर में जाके आप क्रॉप कर सकते हैं। तो इस प्रकार से पूरा वीडियो बनाने का प्रोसेस था कि एक pdf से आप बिना फेस दिखाए किस प्रकार से वीडियो आप आसानी से बना सकते हैं और स्टूडेंट को पढ़ा सकते हैं एक ईजी वे में। तो ये था पूरा प्रोसेस वीडियो बनाने का, और वीडियो को अपलोड कर, कैसे करना है, एडिट कैसे करना है, उसके लिए आपको नेक्स्ट वीडियो में बताया जाएगा। इसकी वीडियो में यहीं पर एंड करते हैं। अगर वीडियो आपको पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें ज़्यादा से ज़्यादा। ऐसे ही वीडियोज़ के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे कि हमारे सभी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे।